क्लास 11 केमिश्ट्री का चैप्टर नमबर 2 एटोमिक स्ट्रक्चर जिसमें हमारा टॉपिक है समभारिक जिसे हम इंगिसमें आई शोबार्स बोलेंगे तो इसकी जो डेफिनेशन है बिभिन तत्वों की बे परमाडू जिनके परमाडू कर्मांक विन हों लेकिन परमाडू द संख्या समान हो संभारिक कहलाते हैं मलब समस्थानिक में आपको मिन बताया था कि ऐसे तत्वों की परमाडू जिनके परमाडू कर्मांक तो स्यम होंगे लेकिन परमाडू भार अलग-अलग होंगे वो समस्थानिक थे लेकिन यहां पर क्या है संभारिक है इसमें यह और है और यह बहारत बोíamosकर 2 आज़ए ब्राबर आप 10 करीं दमक bravery करता सबस्कि अत्सृट और इसलिए वह उन्हें इस नोट एक्वल टू का चिन लाया है और ए बराबर ए इसलिए लखा है क्योंकि दोनों के परमाडू जो द्रब्रमाने है वो समान होंगे अब इनमें जो एहटॉमिक नंबर है मलब परमाड जो संख्या है अलग होने के कारण इनके राचाने गुन भी भी भिन अलग होते हैं व dign होंगे क्योंकि इनकी परमाड जो संख्यार भी भिन होती है एक्जामपल में ने लिया आया ओर्गन और केलिशियम का आर्गन का जो पर्माडू करमांग है वो 18 है और केलिशियम का पर्माडू करमांग 20 है लेकि दोनों के पर्माडू करमांग अलग अलग है 18 और 20 लेकि पर्माडू जो दर्बिमान है वो दोनों का सीम है 40-40 इसलिए आ नाइटोजन का परमाडू के मांग साथ है, दोनों अलग-अलग हैं, लेकिन दोनों के परमाडू भार हैं, वो सेम हैं, चोध हैं, चोध हैं, इसलिए कारवन और नाइटोजन भी एक दूसरी के संभारिक हैं, संभारिकों के गुण, अब संभारिकों के गुण है, उसमें नमबर वन आपका है, संभारिकों में जो परमाडू के संख्या होती है, असमान होने के कारण उनके परमाडू संख्या भी अलग-अलग होती है, अब संभारिकों में परमाडू के संख्या तो असमान होगी होगी, क्योंकि परमाडु किर्मांक दोनों के अलग-अलग होते हैं और हम जानते हैं कि जो परमाडु संख्या होती है वो प्रोटोनों के संख्या के बराबर होती है इसलिए जब परमाडु किर्मांक दोनों के अलग-अलग होंगे तो ने में प्रोडोनों के संख्या भी अलग-अलग होगी नमबर दो है आपका इनके इलेक्ट्रोनिक बिन्यास भी अलग-अलग होते हैं क्योंकि इनके राशानिक गुण अलग-अलग होते हैं अब इनके राशानिक गुण अलग होने के कारण ही इनका जो इलेक्ट्रोनिक बिन्यास हैं वो भी अलग-अलग होंगे किनके संभारिकों के नमबर तीन है आपका संभारिकों के जो दर्बिमान संख्या समान होती है वो समान होने के कारण ही इनके बहुते गोड़ भी समान होती है इस चीज़ा आप उध्यान रखनी है कि समभारिकों में अगर पर्माडू क्रमांक अगर समान नहीं है तो उसके रायसाने गोड़ भी समान नहीं होंगे और अगर इनके दर्बिमान संख्या समान है तो इनके बहुत ये गुण भी समान होंगे चोथा इसका गुण है कि आवत सारडी में जो आई सो बार्स हैं मतलब समभारिकों का जो इस्थान है वो अलग-अलग है एक जगह पर नहीं है अलग-अलग दिखाया गया है